हाई फ्रेंड्स वेलकम टू टैली डीटल क्लास दोस्तों फिर से एक और बार मैं आपका इस चैनल में स्वागत करता हूँ दोस्तों आज के इस वीडियो मैं आपके लिए लेकर आया हूँ वीकॉम सेम वन के लिए अल अबाउट जितने भी सब्जेक्ट है उसके कौन-कौन से सब्जेक्ट है कौन सी बुक्स आपको लानी है उसके डीटेल आज की इस वीडियो लेक्चर में मैं आपको देने वाला हूँ तो दोस्तों चलिए सुरुआत करते हैं सुरू करने से पहले मेरी आप से एक छोटी सी रीक्वेश्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारे यूट्व चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और बाजिमार तबेल आइकन को भी दबा ल चल्दी है और आपको कौन कौन सी बुख आपको लानी है तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ ले चलता हूँ अपने स्क्रीन तो आप देख रहे हैं स्क्रीन पर सेम वन के लिए टूटल साथ चैप्टर, साथ सब्जेक्ट होते है, साथ बुक आपको लानी होती है सबसे पहले तो आपको financial account की बुक लानी है financial account में जो भी finance की लगते हिसाब होते है वो आपको वो इसके related है उसमें आता है इसके बाद cost account, cost account मतलब पड़तर न हिसाब हो इसके बाद तीसरा है state, state में आपको खबरी होगा इसके बाद economics है, इसके बाद human research as a management इसके बाद English और last में है commercial communication इसाथ चैप्टर आपको books खरीद लेनी है और यही subject आपके बीकॉम में आने वाले है सेम 1 में तो आज के इस वीडियो में हमने देखा वीकॉम सेम 1 के कौन कौन से subject है और उसे कैसे आपको books कौन से लानी है और हाँ दोस्तों अगर कुछ आप comment करना साथे है तो comment कर सकते है उसके हमें एक separately वीडियो Sunday comment box में आपका उसका जवाब दोंगा चलिए दोस्ता मिलते है